Hello friends, welcome to Rajnikirecipe. तो आज हम बनाने वाले हैं Palak Aloo ki sabji. बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे, प्याज लहसुन के बिना, और ये खाने में बहुत अच्छी लगेगी और बहुत जल्दी बन जाती है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने ली कढ़ाई, गैस ऑन करेंगे और इसमें ऑयल डालेंगे। तो दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है मैंने। तेल को गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो गया तो हम इसमें डालेंगे जीरा और राई और करी पत्ता डाल रहे हैं हम। सात से आठ आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, इससे टेस्ट अच्छा आता है। और इसे भून लेंगे। ये भून गया, अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची। ये तीखी नहीं है इसलिए मैंने सात से आठ हरी मिर्ची ली है, छोटी साइज़ की। आपके पास तीखी हो तो एक से दो डालें। और यहाँ मैंने हींग ली एक से दो चुटकी, वो डाल देंगे। हरी मिर्ची को भून लेते हैं हम एक मिनट के लिए, एक आधे मिनट के लिए। खड़ी लाल मिर्च ली, इसे भी ले, दो ली हैं, इसे तोड़ के डालेंगे हम। आप इसकी जगह चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। तो हमारी भुन गई, इसमें हम डालेंगे Palak. Palak धो के कट करके लिए मैंने, एक गड्डी ली थी तीन सौ ग्राम जितनी, और इसे बारीक कट करके डाल रही हूँ मैं। एक बार में पूरी नहीं आएगी, थोड़ी सॉफ्ट होने चला लेंगे। सॉफ्ट होने के बाद बाकी के हम आधी बाद में डालेंगे। तो चला लेते हैं हम। तो देखिए ये सॉफ्ट हो गई है। अब हम बाकी भी, भी Palak डाल देंगे बची हुई। और इसे दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे ऑयल में सॉफ्ट होने तक। दो तीन मिनट तक हमने Palak को भून लिया। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। तो एक चौथाई चम्मच मैं हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक दो मिनट के लिए और मसाले के साथ Palak को भून लेंगे। तो Palak को हमने मसाले के साथ एक मिनट तक भून लिया अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। तो एक चौथाई चम्मच लिया है या आधी छोटी चम्मच। तो इसे मिक्स कर लेंगे। Palak हमारी फिफ्टी परसेंट पक गई है। अच्छे से गरम मसाले को मिक्स कर देंगे। तो गरम मसाला अच्छे से मिक्स हो गया। हम एक मिनट के लिए इसे कवर करके रख देते हैं। तो एक मिनट हो गया है और हमारे सारे मसाले Palak में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और हमारी Palak भी अच्छे से पक गई है। अब इसमें हम डालेंगे एक बॉइल्ड Aloo कटा हुआ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे Aloo को। अगर आप कच्चा Aloo ले रहे हैं तो आप Palak ऑयल में डाली थी उसी टाइम Aloo डाल दें। तो हमने Aloo को अच्छे से पका लिया एक मिनट तक और Palak के साथ, और इसे कवर करके हम एक मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो एक मिनट हमारे हो गए हैं और Aloo हमारे ऑलरेडी बॉईल थे और इसमें मसाला अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो ये हमारी Palak ki sabji रेडी है। हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और इसे पका लेते हैं। इसमें जो नमी है वो ड्राई हो जाए कम्प्लीटली। Palak हमने सर्व कर ली है। आप भी इस तरह से इस घर पे ज़रूर ट्राई करें और कैसी बनी है अपने अनुभव मेरे साथ कमेंट में शेयर करें। और आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो लाइक करें और मेरे channel ko subscribe करना ना भूलें। Thank you.